हम सब अपनी बात किसी ना किसी माध्यम से कहने की कोशिश करते हैं और वो हम समझते हैं कि ये बात सामने वाला समझ जाए। हर बार ऐसा नहीं होता है। हमारे जीवन में कई भावनाएं भी होती हैं, सुख होता है, दुख होता है, हंसी होती है और बहुत सारा प्यार भी होता है। और जब हम ऐसी भावनाओं के साथ में जुड़ जाते हैं और उन भावनाओं को हम जब एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, उन भावनाओं को समझने की कोशिश करते हैं, तो सबसे पहला आधार हम लेते हैं गीतों का, संगीत का। आज जो शख्सियत हमारे स्टूडियो में मौजूद है वो गीतों से प्यार करते हैं, संगीत से प्यार करते हैं और उसे हमारे सामने लाता है बेहतरीन अपने अंदाज में। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ राजेश किलोर जी का और मैं हूँ रत्नाकर। आज की खास मुलाकात में आपका स्वागत करता हूँ, साथ ही स्वागत करता हूँ राजेश जी का। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में। राजेश जी जो है ये बहुत ही एक हुनरमंद इंसान है। हुनरमंद इसलिए कहूँगा क्योंकि आप इनको कोई भी सिचुएशन दे दीजिए, कोई भी आप उनको एक ऐसे माहौल में खड़ा कर दीजिए और आप उनसे कहिए कि सर आप इस पर लिखिए, इसको संगीतबद्ध कीजिए और इसको गाइए। ये इस कला में निपुण हैं। राजेश जी, ये कला को आपने किस तरह से डेवलप किया और आपकी जो जर्नी है हमारे दर्शकों को कृपया शुरुआत से और विस्तार से बताइए।
जी। तो पहले तो मैं आपका धन्यवाद देता हूँ आपके चैनल का और आपका।
जी सर।
अ, मेरी जर्नी ऐसी है कि हम जैसे स्कूल टाइम में हम लोग न्यूज़पेपर में जो कुछ एक कॉन्टेस्ट आती थी कुछ लिखने के बारे में, जैसे हितवाद में आती थी, काफ़ी न्यूज़पेपर में आती थी, तो हम लोग पार्टिसिपेट करते थे।
जी। जी।
पार्टिसिपेट करने के बाद जब लिखते थे, कुछ सूझता था जब लिखते थे तो उसमें प्राइज़ मिलता था।
जी।
तो वो प्राइज़ मनी जो अमाउंट रहता था वो twenty five rupees fifty rupees रहता था, वो मायने नहीं रखता, लेकिन वो उससे मोटिवेशन काफ़ी मिलता था।
जो इतने सामने इतने सारे लोगों के तक अपने वो जो लिखी हुई बात है वो पहुंचना, वो भी अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट
हाँ। वो भी बड़ी बात है और इतने सारे कॉम्पिटिटर लोगों में हमारा सिलेक्ट होना प्राइज़ मनी के लिए, तो वो एक मोटिवेशन मिलता था।
है। जी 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 जी। जी।
सेकेंडली जब भी कहीं मिलते थे, फिर कहीं कुछ लोग मिलते थे तो वो बोलते थे आप तो अच्छा लिखते हैं, आप तो लिखते हैं।
<laughs>
तो वो भी एक मोटिवेशन मिलता था। तो फिर हमने पहले पहले चार लाइन से लेके फिर एक थोड़ा सा लंबा, फिर उसके बाद पूरे गीत लिखना शुरू कर दिया।
जी।
तो फिर कुछ ऐसी चीज़ें हुई कि जैसे हमारी कुछ एक सामाजिक संस्था भी है जिसके लिए हम काम करते हैं, तो उन्होंने मुझे कहा था कि ये विदर्भ आंदोलन, अलग विदर्भ आंदोलन के लिए एक गीत लिखिए।
जी। जी जी।
तो वो हमने गीत बनाया, विदर्भ आंदोलन गीत, जन हाँ, जनमंच संस्था के लिए बनाया था वो हमने, और वो काफ़ी यूट्यूब पे अच्छा चला है, अभी भी चल रहा है।
हो जाए सर उसकी कुछ चंद पंक्तियां। जी। जी। जी।
कि वो गीत मैं थोड़ी देर बाद सुनाता हूँ आपको।
कोई कोई बात नहीं, चलेगा।
आ, पे, हाँ, क्योंकि स्टोरी फिर मेरी एक फ्लो में है जो चल रही है।
हम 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 और हमारे दर्शक इंतजार करेंगे। जी जी। जी।
तो फिर इसके बाद ऐसा हुआ कि वो गीत सुनकर काफ़ी लोग मुझे मेरे मुझे अप्रोच किए कि जैसे ईपीएफ पेंशनर्स ने अपना एक गीत बनवाया, जो एक लड़ा गीत बोलते हैं वो लोग, तो वो बनवाया।
जी। जी।
वो यहाँ चालीस हज़ार लोगों का एक रेशीमबाग ग्राउंड पर ये हुआ था, वहाँ पे बजाया था, तो लोग मोटिवेट हुए थे।
क्या बात है। उसको सुनाया गया।
हाँ हाँ, बहुत बड़े पैमाने पे।
जी जी। बहुत अपने आप में बहुत बड़ी बात है।
जी जी जी, और सभी ने बहुत पसंद किया था। फिर एक छोटी फिल्म थी धरती की आवाज़ करके, उसमें हमारे एक दोस्त है अ, जो हिंडोल पेंट से या नागपुर के काफ़ी क्लासिकल सिंगर या या उनका खुद का स्टूडियो भी है ना हाँ, हाँ।
जी। रिकॉर्डिस्ट है वो। जी, स्टूडियो है अ, अपना अलंकार टॉकीज़ के पीछे।
यस, यस वहाँ पर है।
जी।
तो वो उन्होंने मुझे अप्रोच किया था कि एक गाना उनको चाहिए था, वो हमने किए वो अ, सैराट के गाने के जैसा चाहिए था उनको कि झिंग झिंग झिंगाट, तो वो फिर उस टाइप में भी कोशिश की गई और वो भी अच्छी लगी लोगों को।
जी, जी। <laughs> जी।
तो इस तरीके से करते-करते फिर अ, अभी हमारे डॉक्टर एक रश्मन देशमुख करके दोस्त है, तो उन्होंने मुझे कहा कि ह दिमाग में आ रही है बातें कि ये ट्रैफिक सिग्नल जो तोड़ते हैं लोग या फिर रैश ड्राइविंग है या फिर जो भी चीज़ें हैं, इससे लोगों को ज़्यादा धोखा है।
जी। जी। जी, जी। हुँ, हुँ।
मतलब जो चलाने वाले हैं उनको तो है ही है, लेकिन फिर
जी, आप उसके लिए अ, देखिए बात जो निकली है थोड़ा-सा मैं आपको से क्योंकि ये ज़िम्मेदारी है।
जी, जी। जी।
अब ज़िम्मेदारी के लिए आप उनके ऊपर फाइन लगा दो, आप उनको अ, कुछ भी कर लो लेकिन जब तक अ, र जब तक हैमरिंग नहीं होगी, तब तक लोग जो है उसको फ़ॉलो नहीं करेंगे और आपने जो प्रयास किया है, मुझे लगता है कि कहीं न कहीं वो हैमरिंग का काम ज़रूर करेगा।
जी, जी। हाँ। एग्ज़ैक्टली। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। वो होता है और कैसा है कि बहुत बार ऐसा होता है कि हमारा एक्सपीरियंस अगर कुछ है, जैसे कि हम लोग कहीं किसी एक्सीडेंट में मिले हैं, तो उसके बाद जब हम लोग वो सुनते हैं गाना वो ट्रैफिक सिग्नल पे जो बजता है अ, हर आधे घंटे बाद, तो वो हमको याद दिलाता है कि देखिए आपका ऐसा हुआ था, आप कंट्रोल में रहिए, है ना?
जी, जी। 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 हुँ, हुँ। जी, जी।
अब ऐसा है कि अ, बहुत सारी चीज़ें करने के बाद भी एक मैं हरदम बोलता हूँ कि अ, हम लोग कोशिशें हर अपनी-अपनी लेवल पे करते हैं।
जी। जी।
ट्रैफिक डिपार्टमेंट अपनी लेवल पे कर रहा है, सामाजिक संस्थाएँ कर रही है, काफ़ी चीज़ें हो रही है।
जी, जी।
लेकिन कुछ लोग जो है वो जो वो 3 से 5% लोग वो नहीं सुनते हैं।
जी।
उनको ना स आपके चालान की परवाह होती है, ना जान की परवाह होती है। तो वो लोग हाँ, अपनी धुन में रहते हैं।
अपनी धुन में ही चलते हैं कि <laughs>
तो मेरे को किसी ने पूछा भी था तो मैंने उनको बोला था कि इसका इलाज एक है कि आजीवन कारावास, वो हम नहीं कर सकते कि ऐसे लोगों के लिए हाँ।
<laughs> जी, अपने कानून के लिमिटेशंस हैं कि हम वो नहीं कर सकते।
जी, जी, जी। तो वो नहीं हो सकता तब तक ये सारे अ, हम नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी वी आर प्राउड कि हमारा 95% इतने अलग-अलग तरीके के लोग हैं हमारे दुनिया दे देश में, तो फिर भी 95% लोग वो फ़ॉलो करते हैं, रूल्स फ़ॉलो करते हैं।
जी। जी।
बहुत अड़ीच अच्छी बात है। अब बस 5 परसेंट हाँ, 5% के लिए हम लोग कोशिश करेंगे करे करते रहेंगे।
और करना भी चाहिए, करना। जी, जी। अ, ज जो आप बता रहे थे, आपको कोई भी अ, सिचुएशन जैसे आपने मोटिवेशनल्स भी अ, गीत गाए हैं, कोई भी सिचुएशन आपने शायद चंद्रयान के ऊपर भी आपने चंद्रयान के ऊपर भी आपने की तो अ, आप बिल्कुल हर सिचुएशन के तैयार हैं कि देश में कुछ भी अच्छा हो जाए या होने जा रहा है तो आप उस पर गीत बिल्कुल अ, लिख ही देते हैं।
जी, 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 जी। चंद्रयान के ऊपर। जी। जी, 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 जी। जी। Exactly sir.
तो ये अ, क्या एक इंस्पिरेशन क्या आपके जीवन में ऐसा कुछ घटा कि आपको ये लगा कि अब मैंने इस क्षेत्र में जाना चाहिए और इसको डेवलप करना चाहिए?
अ, देखिए सर कैसी है बात एक आती है कि जब म्यूज़िक आता है, म्यूज़िक हमारे दिमाग में आता है तब उसमें 2 चीज़ें, 3 चीज़ें बहुत ज़रूरी होना ज़रूरी रहता है।
जी। जी।
एक तो म्यू म्यूज़िक एम फॉर म्यूज़िक तो एम फॉर उसमें मीनिंग रहना चाहिए।
यस। जी।
सेकेंडली मोटिवेशन रहना चाहिए।
जी।
कुछ तो उससे हासिल हो, वो गाना कोई सुने तो उससे कुछ हासिल हो, है ना?
जी।
कोई एक प्रेरणा मिले।
कुछ देकर जाए।
जी, देकर जाए और फिर उसमें अ, एक मेलोडी भी रहनी चाहिए, है ना?
हुँ, हुँ।
तो सु सुनने को भी अच्छा लगे तो वो तो वो बात पहुँचेगी आपके दिमाग या दिल में।
जो कानों को सुनने को अच्छा लगे। जी। जी, जी।
तो ये चीज़ें अ, मैं कोशिश करता हूँ मेरे गीतों में आए, क्योंकि कैसा है हम लोग अ, नॉर्मल गीत बहुत कुछ हम बना सकते हैं, लेकिन समाज को कुछ दे सके या फिर लोगों में कुछ 1% लोगों में भी अगर कुछ चेंज आता है वो क गीत सुनकर।
जी।
जैसे मैंने आपको मैं आपको बताऊँगा कि मैंने अ, ये जो हमारा स्पिटिंग है, जो थूकने का आदत है लोगों की या फिर यूरिन करते हैं कहीं पे भी।
जी। अगेन हेलमेट की जैसे एक बुरी आदत लोगों ने पाल के रखी है, जिससे अपना शहर कहिए या हमारा देश कहीं न कहीं अ, एक ग एक गलत छवि प्रस्तुत करता है सबके सामने।
हाँ। कहीं न कहीं, हाँ। एग्ज़ैक्टली हाँ, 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 मैं वही व आपको कहने जा रहा था कि ये हमारी छवि की भी बात है, हमारी हेल्थ की भी बात है, क्योंकि कोरोना पीरियड में आपने देखा होगा कि जबकि स्पिटिंग पे, थूकने पे फाइन लगाया था उन्होंने उस वक़्त, है ना?
जी। जी। जी, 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 जी।
उस वक़्त भी लोग नहीं मान रहे थे, ये सब चीज़ें तो उस पे भी गीत बनाया गया था।
<laughs>
ये हमारे लिए झाड़, वृक्ष हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, उनको प्रिज़र्व करना, नए वृक्ष लगाना, तो उस पे भी हमने एक बनाया।
बिल्कुल।
फिर जैसे अभी आपने कहा कि चंद्रयान का हमारा सक्सेस था, जो दुनिया में हमारा नाम हुआ था, तो उसको भी सेलिब्रेट करना उनको जो साइंटिस्ट लोग हैं, जिनकी जिनके वजह से ये हुआ है, पॉसिबल हुआ है।
जी, जी। और और बहुत खूबसूरती से आपने उसको गाया भी है, उसको कंपोज़ भी किया है और उसका जो आपने वीडियो प्रारूप जो दिया है, वो भी बहुत खूबसूरत सा दिया हुआ है।
Thank you, thank you sir.
हम उसके लिए आपकी सराहना करते हैं।
Thank you sir. तो ये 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 मेरी एक कोशिश रहती है कि मैं अगर कुछ कला के साथ कुछ सरस्वती देवी का अगर मैं सेवा कर रहा हूँ, उनकी सेवा कर रहा हूँ, तो उसके साथ कुछ लोगों को मिले, तो बहुत ज़रूरी है वो।
बिल्कुल, बिल्कुल। राजेश जी, आप दोस्ती भी बड़ी बखूबी निभाते हैं और दोस्तों के लिए भी कुछ करते हैं। आपके बहुत ही अच्छे परिचित हैं डॉक्टर प प्रदीप पाटिल जी।
जी, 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 जी। जी, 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 जी।
उनके अ, जो अ, बेटे की शादी हुई, उनके लिए भी आपने बहुत खूबसूरत सा गीत बनाया था जिसको सोशल मीडिया पर भी काफ़ी अ, रिकमेंडेशन मिला है।
जी, जी, जी। सर आपने बहुत पुरानी बात सुनी होगी, सभी ने सुनी है कि अ, दिए जलते हैं, फूल खिलते हैं, बड़ी मुश्किल से मगर दुनिया में दोस्त मिलते हैं।
जी। जी। हाँ, हाँ। ब बहुत ही प्यारा किशोर कुमार जी का ये गीत है, जो आज भी हम लोग सुन लें, तो एक अलग दुनिया में हम लोग चले जाते हैं।
जी, जी, जी। हाँ। जी, सही बात है और वो तथ्य है उसमें, है ना?
बिल्कुल तथ्य है। जी।
दोस्त दोस्ती अ, बहुत अलग होती है, मायने रखती है। तो ऐसे ही कुछ दोस्त मुझे भी मिले जो मेरे किस्मत से मिले, डॉक्टर प्रदीप पाटिल उनमें से एक है, एक हमारे तीसरे दोस्त हमारे राजेश सावरकर बिल्डर है।
जी। जी। जी।
तो वो भी हमारे हमारा ये जो 3 लोगों का है ये मतलब लोग मिसाल देंगे ऐसी दोस्ती है हमारी।
त्रिमूर्ति कहेंगे नागपुर के त तिकड़ी हम कहेंगे।
जी, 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 जी। जी, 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 जी।
जी।
तो हम लोग जब बैठते हैं कभी भी हमारा एक साथ हम हम डिनर पे जाते हैं, तो ह वो मोटिवेशन उनसे भी मिलता है, जो मैंने जो नाम लिए।
जी। जी।
तो डॉक्टर प्रदीप पाटिल तो हमारे लिए वैसे भी इंस्पिरेशन है, कि जिस तरीके से उन्होंने अपने आप को अ, मतलब यहाँ तक लाया तो वो हम एक-दूसरे को देख के अ, वो जो मोटिवेशन मिलता है हमको, तो उसके कारण भी काफ़ी चीज़ें मेरे से आती है, मेरे अंदर से आती है।
जी। जी। जी, हम भी उनसे मिले और काफ़ी डाउन टू अर्थ व्यक्तिमत्व है उनका और काफ़ी कुछ जो है प्रदीप जी जो है सिखाने की कोशिश करते हैं और सबको साथ लेकर अ, एक मैं कहूँगा कि मैं ज- पेशे से वो जो डॉक्टर हैं, तो उनके सानिध्य में जाने के बाद में पेशेंट तो उनका चेहरा देख के काफ़ी कुछ ठीक हो जाता होगा।
बहुत ही, बहुत ही, बहुत ही। जी, जी, जी। जी, जी, जी। काफ़ी कुछ एग्ज़ैक्टली वो बहुत उनकी एक क्वालिटी है।
और कहीं न कहीं उनसे जब बातचीत की हमने तब उन्होंने भी कहा था कि वे संगीत के बड़े प्रेमी हैं और अपने प्रोफ़ेशन में भी वो संगीत को बड़ी तवज्जो देते हैं।
बहुत प्रेमी। जी, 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 जी।
इस वजह से वो उनका काम जो है काफ़ी आसान हो जाता है और मुझे लगता है कि आपके जैसे दोस्त पाकर उनको उसमें काफ़ी आसानी भी हो जाती होगी।
जी, जी, जी। नहीं, हम खुशनसीब है कि वो हमारी खुशमती है।
<laughs> जो भी है सर ज- जो दोस्ती जो है किसी एक के भरोसे पे जब दोस्ती की बात करते हैं तो मैं कम और हम ज़्यादा आ जाता है उसमें।
जी, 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 जी। हाँ, हाँ। तो एक साथ हाँ। हम ज़्यादा आ जाता है, बहुत अच्छी बात कही आपने।
जी।
तो यही चीज़ है कि फिर इनसे मोटिवेशन हमको दोस्तों से भी मिलता है। हम कुछ एक अ, अच्छा दोस्त मुझे जैसे हमारे एक म्यूज़िक अरेंजर है अ, मनोज रोकड़े जी करके, तो उनका भी हमारा साथ अच्छा ट्यूनिंग है, तो हमारी दोस्ती ऐसी है कि अच्छे-अच्छे गीत बनते हैं हमारे साथ में।
जी। जी, जी। जी, जी।
डॉक्टर रश्मिन देशमुख मैंने जिनका नाम लिया कि जिन्होंने ट्रैफिक पे एक जैसा गाना जो चौक में बजता है वो बनाया।
जी, जी, जी।
फिर उसके बाद रेलवे का जो है वहाँ सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए उनके अवेयरनेस का एक सॉन्ग हमने बनाया उनके लिए।
जी।
अभी लाइन पाइपलाइन में और है। तो ये दोस्तों में ही हमारा काफ़ी कुछ अच्छा-अच्छा करने का जो जज़्बा है, वो ये सब चीज़ें करवाता है।
बिल्कुल सही बात कही। देखिए अ, जब हम गीत लिखने की बात करते हैं तो हमारे पास में शब्दों का संचय होना, फिर उसको उस एक लिरिक्स में मतलब एक ऐसी माला में पिरोना कि उससे एक गीत बन जाए, फिर उस गीत को अ, म्यूज़िक देना मतलब एक कंपोज़ करना, फिर उसको गाना और उसको लोगों के सामने इस तरह से पेश करना कि लोग भी उसके ऊपर झूमने लग जाएँ।
जी। जी, जी, जी।
तो अ, राजेश जी अब हम बात करते हैं कि कुछ गीतों को हम सुनना ज़रूर चाहेंगे, तो आपका अपना मनपसंद जो आपने लिखा हुआ है, आपने कंपोज़ किया और आपने गाया हुआ, कोई ऐसा गीत हम ज़रूर सुनना चाहेंगे।
अ, देखिए अभी जैसे आपने बात गीतों की अलग-अलग गीतों की बात की तो मैं एक बात आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि अभी जैसे मेरे डॉक्टर दोस्त आप जिनकी बात कर रहे थे, ज़िक्र कर रहे थे जिनकी, डॉक्टर प्रदीप पाटिल, इनकी बेटी की शादी थी अभी, तो उसमें हमने एक गीत अच्छा बनाया है जो अ, अभी लेटेस्ट है और उनकी specially dedicated to that couple.
जी। जी। जी, जी। जी, जी। जी।
तो वो जो अ, उनकी बेटी है डॉक्टर रुचा और डॉ- उनके जो ज- दामाद है डॉक्टर कौस्तुभ, इनके लिए मैं स्पेशली बनाया था, तो वो मैं आपको सुनाना चाहूँगा।
जी, जी, जी। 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 ग्रेट। जी।
दिल है तेरा दीवाना ओ जाना, दिल ने तुमको ही अपना है माना, मुश्किल है ये मेरी जान, अब जीना तेरे बिना, अब ये दिल और ये जान तेरी है मेहरबान, अब ये दिल और ये जान तेरी है मेहरबान।
वाह! क्या बात।
वाह वाह! क्या बात है राजेश जी। अ, ब- मैं खुद संगीत का बड़ा प्रेमी हूँ।
जी, जी।
अ, लेकिन अ, मेरे एक मेरे एक सपना रहा है मेरे ज़िंदगी में कि मैं कभी ना कभी कोई गीत गा सकूँ और डांस कर सक सकूँ।
जी, जी। जी, जी।
लेकिन ये दोनों चीज़ें आज तक मैं कर नहीं पाया।
हाँ जी। हाँ जी।
लेकिन आपके जैसे व्यक्तित्व के सानिध्य में आने के बाद में मुझे ऐसा लगता है कि कुछ तो अंश <laughs> जो है मैं इसको जी पाया हूँ अपने साथ में।
जी। नहीं।
एक और गीत हम आपसे ज़रूर सुनना चाहेंगे, वो जो आपने ट्रैफ़िक के ऊपर में जो है अ, जो आपने बनाया है, वो गीत मैं क्यों अ, लोगों को सुनाना चाहता हूँ, आपके गीत गाने के बाद में मैं लोगों को बताऊँगा।
जी, जी। जी, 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 जी। जी सर। अ, गीत इस तरह है, सिग्नल ना तोड़ मेरे बहना, सिग्नल ना तोड़ मेरे भैया, सिग्नल ना तोड़ मेरी बहना, सिग्नल ना तोड़ मेरे भैया, राह देखते ही न रह जाए घर में, राह देखते ही न रह जाए घर में, राह देखे जो तेरी बीवी बच्चे मैया, सिग्नल ना तोड़ मेरी बहना, सिग्नल ना तोड़ मेरे भैया।
वाह! वाह! अ, राजेश जी अ, ये गीत मैं इसलिए लोगों को सुनाना चाहता था कि देखिए हम रैश ड्राइविंग करते हैं या हेलमेट नहीं पहन के चलते और कभी कोई हादसा हो जाता है।
जी। जी। जी, जी। जी।
बात कुछ सेकंड में ख़त्म हो जाती है। या तो आपकी जान जा सकती है या आप हमेशा के लिए आने वाली ज़िंदगी के लिए आप बेड पर पड़े रह सकते हैं।
बहुत सही। जी।
ऐसी कई घटनाएँ हमारे सामने हैं और हमारे नज़दीकी हैं।
घटनाएँ है, है, है। जी।
आपके माता-पिता, आप ये सोचिए उस माँ का हृदय जिसने आपको 9 महीने अपने पेट में रखा है, आपको इतना बड़ा किया है। आप 22 साल के हो, 25 साल के हो, 30 साल के हो, आप इस तरह से गैर ज़िम्मेदाराना हरकत करके आप तो अपनी ज़िंदगी के साथ में खेल लेते हो, लेकिन उस माता-पिता पर क्या गुज़रती होगी जब वो अपने लाडले बेटे या बेटी को इस अवस्था में देखें। तो हम आह्वान करते हैं राजेश जी के माध्यम से और चैनल के माध्यम से भी कि आप जब भी रास्ते पर जाएँ, हेलमेट ज़रूर पहने, यातायात नियमों का पालन करें ताकि आप सकुशल अपने घर जा सके, जहाँ आपके माता-पिता, आपका परिवार आपका इंतज़ार करता है।
जी, प्लीज़।
राजेश जी, बहुत अच्छी बातें आपके साथ में हुई।
जी। जी।
आप अपने संगीत के बारे में चलते-चलते लोगों को क्या प्रेरणा देना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे?
संदेश यही देना चाहूँगा कि गीतों को हमारे जो है आपका रिस्पॉन्स दे, क्योंकि कैसा है कि अ, हम लोग तो मैं प्रोफ़ेशनली मैं गा गाने तो लिखता हूँ, लेकिन एक हमारी सामाजिक ज़िम्मेदारी भी समझ के मैं कुछ सामाजिक गाने भी लिखता हूँ।
जी।
तो जैसे हमने लिखा है सेव ट्री, तो आप वृक्ष बचाइए, वृक्ष नए लगाइए, है ना? और हमारी हेल्थ, जैसे हम देख रहे हैं कि इतने सारे वायरसेस आर देयर, मतलब जो एक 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 करके हम जिसको हम डर के जी रहे हैं कि ये आ रहा है, वहाँ से ये आ रहा है, तो हम लोग जो एक सफाई की जो एक तरीका है वो अपनाएं।
हाइजीनिक रहने के लिए वही एक है कि देखिए precaution is always better than cure.
जी, कहीं हाँ, better than cure. तो हम लोग कम से कम हमारी तरफ से जो भी कोशिश है वो करें, ताकि समाज एक हेल्दी समाज बने। और बाकी तो फिर हम लोग जैसे आपने बोला कि यातायात नियमों का पालन करें, रैश ड्राइविंग बहुत हार्मफुल है खुद के लिए भी और औरों के लिए भी, तो वो मत करें। और रेलवे जहाँ भी हम जैसे हमने रेलवे पे भी गाना बनाया।
जिस जिस सुविधाओं का हमें इस्तेमाल करने की परमिशन सरकार ने दी है, जो हमारे लिए सुविधाएँ उपलब्ध की है, उन सुविधाओं का लाभ हम सुरक्षित तरीके से लें, अपनी ज़िम्मेदारियाँ समझ कर लें, तो हम इसका उपभोग अच्छी ज़िंदगी के साथ में ले सकते हैं और लंबे समय तक ले सकते हैं।
जी, जी। जी, जी, जी। जी, जी। जी, जी, जी। हाँ। करेक्ट। हाँ। अच्छी तरह से। जी, जी, जी। जी।
बहुत ही खूबसूरत बात कही है राजेश जी ने और बहुत ही मैं कहूँगा कि संगीतमय अंदाज में कही है और लिरिसिस्ट होने के नाते उन्होंने अपनी बात को जिस अंदाज से रखा या रखते हैं, हम उनको आगे के जीवनी के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ देते हैं। आप ऐसे हमारे साथ लिए लिखते रहिए, नागपुर के लिए लिखते रहिए, देश के लिए लिखते रहिए और आपकी उन्नत भविष्य के लिए हम कामना करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपके संगीतमय सफर के लिए राजेश जी।
Thank you, thank you so much.